आज स्थानिये सरकेट हाउस में जल्विभाग की तरफ से जागरूपता सैमिनर लगाया गया इस मौके पर लोगों को पानी के परियोग को लेकर जागरूप किया गया पत्रकारों से बाचित करते हुए विभाग के अधिकारी कुलदीब गांधी ने बताया कि सरकार द्वारा पंजाब ग्रामिन जल्व और सैनिटेशन सेक्टर सुधार प्रजेक्ट के अंतरगत गाउं में 24 घंटे पानी की सप्लाई सुनिश्चित की जा रही है साथ ही उन्होंने कहा कि पंजाब में पानी का स्तर लगातार गिरता जा रहा है जो की काफी चिंता का विशे है उन्होंने लोगों से अपील करते हुए कहा कि हमें पानी का सो समझ कर परयोग करना चाहिए वनना वह दिन दूर नहीं जब पानी के लिए हमें घंटो लाइनों में लगना पड़ेगा वो लोकानों जागरुक कर रही है जीदे विचे कई तरह नियां सूचना सिख्यां थे संचार गतिविदियां राही लोकानों एदे ब्रती जागरुक किता जा रहे है सादे विपाग दे सुथकार योग सेक्टरी साहब शिरीमती जस्परीद को और तलवार जी उनना दी योग अगवाई हेट जड़ा है विपाग पूरी बचनबत्ता दे नाल सारे पंजाब दे विचे एक अतिविदियां चला रहे है और बड़ी शेती जडियां हैं पंजा जड़ा जल सप्लाई सुवत हो शाम तक निर्विगन चलेगी ता यदे नाल सुसाइटी दी अपलिफ्टमेंट होएगी पानी दी वेस्टेज रुकेगी किसे भी तरिक्के दी कोई पानी दी वद्धू सांसमा आलकरंदी लोडनी है कोई चकतर करंदी लोडनी है लेडिज पानी जड़ा है कोई अपनी कोई कमतन दा कर सकनी है नालो नाल सारियां इस तरियां दा जड़ा है दे विच जीवन पदर उच्चा होएगा और पंजाब जहोर खुशाली आएगी एस अड़े प्रजेक्ट दा मुक्ष देश है